खाना, खजाना बेक सिखा, चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे फ्राइड हरी मिर्ची। 100 ग्राम हरी मिर्ची ली है, मिर्ची को अच्छे से धुल लिया है और इसका सारा पानी सुखा दिया है। सबसे पहले मिर्ची में कट लगाएंगे एक मिर्ची लेंगे इसको इस तरीके से बीज से काट लेंगे देखिए मिर्ची को दोनों साइड में नहीं काटा है सिर्प एक ही साइड में इसको हलका सा काटा है दूसरी मिर्ची लेंगे उसमें भी इस तरीके से कट लगा लेंगे इसी तरीके से सारी मिर्ची को काट के त्यार कर लेंगे सारी मिर्ची में इस तरीके से चीरा लगा के त्यार कर लिया है मिर्ची फ्राइ करने के लिए एक कठाई में एक बड़े चमच सरसो का तेल डालेंगे तेल को अच्छे से गरम होने देंगे अगर आप खाने में सरसो का तेल यूज नहीं करते हैं तो आप कोई भी कोकिंग ओयल ले सकते हैं तेल अच्छे से गरम हो गया है, इसमें आदा छोटा चमच जीरा डालेंगे, जीरा को अच्छे से भुनने देंगे, आदा छोटा चमच कलॉंजी भी डाल देंगे, दस वारा पिंच हींग, तीनो को अच्छे से भुन लेंगे, जीरा, कलोजी, हींग तीनों अच्छे से भून गए हैं गैस की फ्लेम को अब लो कर देंगे अब इसमें डालेंगे आदा छोटा चम्मच हल्दी हल्दी को भी अच्छे से भून लेंगे हल्दी अच्छे से भून गई है अब इसमें हरी मिर्ची डाल देंगे हरी मिर्ची को अच्छे से चला लेंगे गैस की फ्लेम मीडियम कर देंगे मीडियम फ्लेम पे ही मिर्ची को आदा मिनट तक फ्राई करेंगे आदा मिनट हो गया है मिर्ची को फ्राई होते हुए अब इसमें मसाले अट करेंगे आदा छोटा चम्मच कस्मीरी लाल मेर्ची एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर एक छोटा चम्मच कुटी हुई सौफ आदा छोटा चम्मच अमचुर पाउडर स्वाद अनुसार नमक सारे मसालों को अच्छे सी मिक्स करेंगे गैस की फ्लेम लो कर देंगे सारे मसाले अच्छे से मिक्स हो गए हैं लो फ्लेम बे मिर्ची को दो मिर्ट तक डखके पकने देंगे मिर्ची को बीच बीच में चलाते रहेंगे जिससे कि ये हर तरब से अच्छे से सॉफ्ट हो जाए एक नट हो गया है, मिर्ची को पकते हो गये, मिर्ची थुड़ी से सॉफ्ट हो गई है गैस की फ्रिम को ओफ कर देंगे, कडाई को हलका सा थंड़ा होने देंगे कडाई हलकी से थंडी हो गये है, अब इसमें ऐट करेंगे 2 चम्मज दही दही को मिर्ची के साथ में अच्छे से मिक्स करेंगे अगर आप कढ़ाई को ठंडा करके दही डालेंगे तो दही फटेगा नहीं गैस की फ्लेम को अन कर देंगे और फ्लेम को लो ही रखेंगे लो फ्लेम पे ही दही को आदे मिनाट तक पकले देंगे देखिए दही बिल्कुल भी नहीं फटा है दही डालने के बाद मिर्ची को कंटीनी चलाते हुए भी पकाएंगे आदाम रठ हो गया है दही को पकते हुए दही भी अच्छे से पक गया है गैस की फ्लेम को आफ कर देंगे मिर्ची को कढ़ाई से बाहर निकाल लेंगे देखिए कितनी अच्छी मिर्ची फ्राई बनके आई है हरी मिर्च फ्राई अपने घर में बनाईए मेरे एस भी को लाइक कीजे चैनल को सब्सक्राइब कीजे तेंक्यू